हेलो फ्रेंड्स, आज मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आई हूँ India और उसके पेट्रोलियम स्टेटस के बारे में। हमने कल एक वीडियो में देखा जहां पर मैंने एक्सप्लेन किया था कि India में तेल का स्टेटस क्या है, यानी तेल का प्रोडक्शन India में कैसे होता है, domestically as well as import कहां कहां से हम करते हैं, उन सारी कंटेक्स्ट को हमने अच्छे से देखा और साथ ही ये भी देखा कि पेट्रोलियम क्या होता है। और अब हम देखेंगे इस वीडियो में कि तेल के प्राइसेस बढ़ने से कहां-कहां चीजें बदलती हैं और कंज्यूमर को एज वेल एज गवर्नमेंट को और ऑयल रिफाइनरीज को क्या-क्या जो चेंज है वो झेलना पड़ता है। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं हूं दीक्षिता, आपका वेलकम करती हूं TarunIAS में। और इस वीडियो को आपको क्या करना है, like share and subscribe. Okay, so let's start today's video. हम डायरेक्ट इंपैक्ट से शुरू करते हैं कि अगर तेल के दाम ग्लोबली बढ़ रहे हैं तो क्या होता है। सबसे पहले जो इम्पैक्ट आता है कि हमारा Import Bill वो बहुत बढ़ जाता है। आपको पता है कि India में तेल हम कितने परसेंट में इंपोर्ट करते हैं, 86%, जो कि साल दर साल बढ़ते ही जा रहा है, क्योंकि हमारी डोमेस्टिक जो ऑयल इंडस्ट्री है वो उतनी खपत को पूरी नहीं कर पा रही और हमारे दिन पर दिन जो तेल की खपत है वो बढ़ते ही जा रही है, चाहे हम ज्यादा गाड़ियां ले रहे हैं उसके कंटेक्स्ट में या फिर केरोसिन, केरोसिन का तो कंजम्पशन कम हुआ है डेफिनेटली, लेकिन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है वो भी ज्यादा बढ़ रहे हैं। India is a net importer of crude oil, मैंने बताया 85 टू 86% हम इंपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा Import Bill है, Import Bill यानी इंपोर्ट किया हमने और उसके बदले जो इंडियन पैसे हमने दिए हैं, तो वो बिल भी बढ़ता ही जा रहा है। जुलाई 2023 की बात करें तो हमने देखा था लास्ट वीडियो में भी कि 2.5 MMT का crude oil जो है वो हमने यहाँ पर जो है यूज किया था, जो कि पिछले साल के कंपैरिजन में 2.1% का इंक्रीज है। और इसी वजह से जुलाई की ही जो बिल आई, net Import Bill, वो बिल कितना आया, डॉलर 9.8 बिलियन। अगर आपको नहीं दिख रहा है इस तरफ से तो देखिए, डॉलर 9.8 बिलियन, जो कि जुलाई 2022 के कंपेयर में, आ, कितना था वो डॉलर 15.8 बिलियन। ओके, तो आप यहां देख रहे हैं ये वेरी कर रहा है अमाउंट, लेकिन बिलियंस में ये Import Bill जो है हम देख रहे हैं। तो डेफिनेटली क्या है कि ग्लोबल प्राइसेस बढ़ी ऑयल की और Import Bill हमारा अचानक से इंक्रीज हो गया। सेकेंड जो है वो है हाई petrol diesel prices. ये बहुत कॉमन है। पेट्रोलियम प्राइसेस यानी crude oil की प्राइसेस बढ़ेंगे तो हमारे यहाँ पर तेल और diesel के दाम तो बढ़ेंगे ही। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं जैसे भारत पेट्रोलियम, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, उनको गवर्नमेंट क्या कर सकती है कि अगर crude oil के दाम बढ़ रहे हैं तो गवर्नमेंट बोलेगी कि आप जो अपने दाम है वो बढ़ाओ मत और उसको फ्रीज कर दो, फ्रीज कर दो यानी रोक दो, क्योंकि वो प्राइसेस जो है कंज्यूमर को अल्टीमेटली पे करने पड़ेंगे, जिसके वजह से जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है उनको लॉस उठाना पड़ता है। और सिग्निफिकेंटली जो है वो इंक्रीज प्राइसेस होती है, लेकिन ऑयल मार्केटिंग कंपनीज नहीं करती हैं। और आप देख सकते हैं कि लास्ट ईयर जो है मार्च 2022 में, 22 में पर बैरल जो प्राइस है डॉलर 140 हो चुका था, लेकिन उस हिसाब से India में प्राइसेस नहीं बढ़ी थी। और जो है गवर्नमेंट इस चीज को ज्यादा रोक नहीं सकती है और इसकी वजह से जो है ऑयल रिफाइनरीज को लॉसेस उठाना पड़ता है। गॉट इट? सिंपल है, यानी crude oil के प्राइसेस बढ़े, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज भी बढ़ा सकती हैं प्राइस, तो हमें ज्यादा देना होगा, लेकिन गवर्नमेंट क्या करती है, फ्रीज कर देती है अगर उसको कि आप नहीं बढ़ा सकते तो मार्केटिंग कंपनीज को लॉस उठाना पड़ेगा। तो या तो कंज्यूमर लॉस उठाए या तो मार्केटिंग कंपनीज लॉस उठाए। अब थर्ड इंपैक्ट आता है कि इंडियन रुपी की वैल्यू कम हो जाती है। जितने भी वर्ल्ड में ऑयल ट्रांजेक्शन होते हैं वो यूएस डॉलर्स में होते हैं, तो अगर, अ, तेल की डिमांड वर्ल्ड में बढ़ी और प्राइस बढ़ा तो यूएस डॉलर की वैल्यू भी बढ़ेगी, और उसके कंपैरिजन में जो रीजनल करेंसीज है यानी चाइना का युआन, India का रुपी, ये सारे पैसे जो है डॉलर के कंपैरिजन में उसकी वैल्यू कम होगी। तो अगर हम जितना ज्यादा इंपोर्ट करते हैं, पहले अगर हम सौ रुपए दे रहे थे तो सेम अमाउंट इंपोर्ट करने में भी वन MMT अगर हम इंपोर्ट कर रहे थे और उसके लिए सौ रुपए दे रहे थे, तो अब वन MMT के लिए हमें देना पड़ेगा एक सौ बीस रुपए, यानी आपकी जो वैल्यू है रुपी की वो कम हो गई in comparison to dollar. High oil prices pushes the US dollar above against its peers. Okay, got it. और जो स्ट्रॉन्गर डॉलर है वो ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा, यानी उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी और रीजनल रुपीस का कम हो जाएगा। यही चीज लिखी हुई है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब थर्ड इंपैक्ट जो आएगा वो है high fiscal deficit. Fiscal deficit क्या होता है? यानी गवर्नमेंट के पास प्रॉफिट रेवेन्यू कम हो रहा है और उससे ज्यादा उसके खर्च है। ओके, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, उसको बोलते हैं हाईएस्ट हाई फिस्कल डेफिसिट। अब होता क्या है कि अगर crude oil के प्राइसेस ज्यादा हैं तो उसके वजह से गवर्नमेंट के ऊपर सब्सिडी का बर्डन बढ़ जाएगा। गवर्नमेंट के ऊपर सब्सिडी कैसे बढ़ेगी? यानी अगर इलेक्शन का टाइम है और कंज्यूमर्स को तेल के दामों से राहत देना है तो गवर्नमेंट क्या करेगी कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जो होती हैं उनको और कंज्यूमर को जो, अ, पैसे देने पड़ते हैं उसके बीच का जो डिफरेंस अमाउंट होता है उसको सब्सिडी बोलते हैं। यानी जितनी रुपीस हमें नहीं देने पड़ रहे कंज्यूमर को वो गवर्नमेंट ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को देती है और उसको बोला जाता है सब्सिडी। तो इस वजह से गवर्नमेंट सब्सिडी देगी, उसके पॉकेट से अलग से पैसे जाएँगे और ये जो फिस्कल डेफिसिट है वो बहुत बढ़ेगा।
फिस्कल डेफिसिट जो करंट है वो गवर्नमेंट का रुपी सिक्स ट्रिलियन क्रॉस कर चुका है। ओके, और जितना ये फिस्कल डेफिसिट बढ़ेगा, गवर्नमेंट की जो इकोनॉमिक वैल्यू है वो बहुत कम होती है, यानी वर्ल्ड लेवल पर उसे अच्छा नहीं माना जाता कि भैया इनके ऊपर तो इतना ज्यादा उधार है। करंटली जो फिस्कल डेफिसिट है वो जीडीपी का जो है 33.9% हो चुका है। तो ये फर्क पड़ता है अगर गवर्नमेंट ज्यादा सब्सिडी देती है तेल के प्राइसेस बढ़ने पर। लास्ट होता है लोअर इकोनॉमिक ग्रोथ और इन्फ्लेशन। महंगाई तो होगी ही। कैसे महंगाई होती है? क्योंकि तेल के दाम बढ़ने से सबसे पहले क्या होता है कि जो गुड्स ट्रांसपोर्ट होता है, इस शहर से उस शहर जाने वाले जो ट्रक्स होते हैं, जो आपका सामान लेकर जा रहे हैं, जो बिजनेस का सामान लेकर जा रहे हैं, वो सारे जो सामान है उनके दाम बढ़ जाते हैं क्योंकि तेल के दाम बढ़ गए। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आप दस रुपए किराया देते थे, तेल के दाम बढ़े, आप वहां देने लगे बारह रुपए। ओके, तो आपका जो वो महंगाई है डायरेक्टली आपके पॉकेट पे वो दिखता है फर्क। तो इस वजह से जो बिजनेस की, अ, रॉ मटेरियल्स है वो भी इंक्रीज हो जाते हैं, वहां पर प्रॉफिट कम हो जाता है, लोगों के पास भी जो पैसे हैं वो कम हो जाते हैं। तो अगर ये सारे जो महंगाई है, लोगों को फर्क, मतलब लोगों के ऊपर फर्क दिख रहा है, तो उनके पास क्या कम हो जाता है? डिस्पोजेबल इनकम, यानी बाकी चीजों में खर्च करने के लिए पैसे उनके पास कम हो जाते हैं। और दैट इज द रीजन कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो स्टैग्नेंट हो जाती है और कंट्री आगे मूव नहीं होती है। और इसकी वजह से एक और बहुत बड़ा इंपैक्ट आता है, वो है कि जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो भी मॉनेटरी पॉलिसी में बदलाव लेकर आती है। ज्यादा महंगाई होगी तो उसको कंट्रोल करने के लिए जो आरबीआई है वो अपने इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ाएगी। इंटरेस्ट रेट बढ़ने से क्या होता है कि डिस्पोजेबल इनकम कम होती है और पैसे नहीं रहते, जिसके वजह से जो डिमांड है उसको कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर ये इंपैक्ट देख रहे हैं मॉनेटरी पॉलिसी में, इन्फ्लेशन में, और कंज्यूमर डिमांड कम हो जाती है, इकोनॉमिक ग्रोथ ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। तो ये सारे फैक्टर्स किस वजह से हैं? जस्ट बिकॉज तेल के दाम बढ़ गए। तो आपको इतनी सारी चीजें मैंने बताई, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कौन सी चीज मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की जो आपको पहले समझ नहीं आ रहा था। Okay, thank you for watching my video and see you soon.